तो आज हम ज़ोरो का स्केच बनाने वाले हैं काफ़ी सिंपल एनाटॉमी की हेल्प से, और ए फोर साइज़ के पेपर पे ही ड्रॉ करेंगे, वो भी पेपर के टॉप से, ताकि पूरी की पूरी बॉडी जो है वो इस पेपर पे आ सके। तो शुरुआत करेंगे एक छोटा सा सर्कल ड्रॉ करने से। बिल्कुल फ्री हैंडेडली ड्रॉ करना है, सर्कल को परफेक्ट होने की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर यहाँ से सेंटर से थोड़े से राइट की तरफ एक लाइन ड्रॉ करेंगे, हल्का कर्व लाइन होगा। फिर उसके बाद यहाँ से उसका फेस लाइन ड्रॉ करेंगे और ये उसके हेड का साइज़ हो गया। इसके सेंटर पे हम आइज़ ड्रॉ करेंगे, तो यहाँ पे भी एक कर्व लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। तो ज़ोरो की जो आइज़ होगी वो इन्हीं दोनों लाइनों के बीच में होगी। उसके बाद हम बॉडी का स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे। हम कुछ बॉक्सेस बनाएंगे उसके बॉडी के गाइडलाइन के लिए। तो ये जो हमने ऊपर वाली लाइन ड्रॉ की आइज़ के लिए, वहीं से एक लाइन ड्रॉ करेंगे हम। तो यहाँ पे जो ये वाला कॉर्नर जो हम ड्रॉ करेंगे ना, तो वो ये हमें ध्यान में रखना है कि ये इसके लेवल पे होना चाहिए, चिन के लेवल पे। ठीक है, इसको मैंने करेक्ट कर दिया है क्योंकि ये जो कॉर्नर होना चाहिए ये चिन के लेवल पे होना चाहिए। और फिर इसके नीचे की जो बॉडी होगी चेस्ट तक की, उसका उसकी जो हाइट होगी वो हेड के इक्वल होगी। तो ये हेड का साइज़ है इतना, सेम यही साइज़ होगा, सेम यही साइज़ होगा इसके चेस्ट तक का। तो अभी हम इसके चेस्ट के लिए एक बॉक्स ड्रॉ कर रहे हैं। तो इस एरिया में हम इसका जो चेस्ट है और शोल्डर्स हैं वो ड्रॉ करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे एक और मेज़रमेंट लेंगे। ये जो साइज़ है ना, वैसा ही सेम साइज़ हम नीचे ड्रॉ करेंगे। तो और इस साइज़ पे हम इसकी बेली और जो वेस्ट है ना वो ड्रॉ करेंगे।
तो ये जो एरिया हमने ड्रॉ किया है ये चेस्ट के लिए है, अपर बॉडी, और ये इसकी बेली और ये उसका वेस्ट। उसके बाद हम इसके अब लेग्स ड्रॉ करेंगे। तो लेग्स के लिए हम गाइडलाइन लेंगे यहाँ से, इसके सेंटर से, इस लाइन के, और एक यहाँ से। उसके बाद हम सेम मेज़रमेंट लेंगे फिर से। तो अभी तक हम जो जितने भी मेज़रमेंट ले रहे हैं ना, सबका जो साइज़ है वो बिल्कुल इक्वल होना चाहिए, बिल्कुल हेड जितना होना चाहिए। उसके बाद हम यहाँ पे एक सर्कल ड्रॉ करेंगे जहाँ पे हम इसको नीज ड्रॉ करेंगे। तो ये वाली इसकी जो नी होगी वो इससे थोड़ी सी नीचे होगी। तो हमें इसको ज़्यादा नीचे नहीं ड्रॉ करना है, बस हल्का सा नीचे होना चाहिए। उसके बाद हम एक और मेज़रमेंट लेंगे और उसके बाद लास्ट एक और। उसके बाद हम यहाँ पे ना इसकी जो फीट है वो ड्रॉ करेंगे। उसके बाद हम इसके हाथों की गाइडलाइन ड्रॉ करेंगे। उसके लिए हमें यहाँ पे एक सर्कल ड्रॉ करना होगा। तो बॉडी की जो गाइडलाइन है वो यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। और अब हम सेकंड स्टेप की तरफ बढ़ेंगे, जिस पे हमें ना इसके जो जो गाइडलाइन हमने ड्रॉ किया ना बॉक्स वगैरह, उसको हमें शेप देना होगा। मतलब इसको हम बॉडी पार्ट्स के शेप में कन्वर्ट करेंगे इन बॉक्सेस को। तो ये हमारा फाइनल स्टेप नहीं है, ये हमारा सेकंड स्टेप है। जो फाइनल स्टेप होगा वो हमारा थर्ड स्टेप होगा।
तो गाइज़ यहाँ पे ये बॉडी स्ट्रक्चर रेडी हो चुका है, जो कि हमारा सेकंड स्टेप था। अब थर्ड स्टेप की तरफ बढ़ेंगे, जो कि वो है जब हम इस बॉडी के ऊपर ज़ोरो को ड्रॉ करेंगे। और उससे पहले मैं यहाँ पे स्वॉर्ड बनाना भूल गया, इसके स्वॉर्ड भी ड्रॉ करेंगे। उसके लिए आप स्केल की हेल्प लोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि हमें ये लंबी लाइनें खींचनी है। तो एक लाइन हम ड्रॉ करेंगे इस सर्कल से लेके इसके नी तक, ठीक है।
अब हम स्वॉर्ड को शेप देंगे। उसके बाद इसकी सेकंड जो स्वॉर्ड है वो इस हाथ में है। उसके बाद जो थर्ड जो स्वॉर्ड है वो इसने अपने मुंह में पकड़ रखा है, अपने दांतों से पकड़ रखा है शायद इसने। इसके लिए आपको एक लंबी लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी, तो स्केल से बेटर रहेगा। तो हमने तीन तलवारें ड्रॉ कर ली है और उसके बाद कुछ तलवारें हैं जो इसने अपने कमर के साइड में बांधा हुआ है, तो उसके लिए भी बस हमें लाइन ड्रॉ करनी है। तो अब ये बॉडी का स्ट्रक्चर पूरी तरह से रेडी है तलवारों के साथ। और हम ज़ोरो को ड्रॉ करेंगे इस बॉडी स्ट्रक्चर के ऊपर, जो कि हमारा थर्ड और फाइनल स्टेप है। तो उससे पहले मैं रिकमेंड करूँगा कि आप ये जो हमने लाइंस ड्रॉ करी है ना, ये काफ़ी मैसी हो गई है, जिसकी वजह से थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो सकता है। इसीलिए मैं रिकमेंड करूँगा कि आप ये इरेज़ कर लो आर्टिस्टिक eraser से। आप नॉर्मल eraser का भी यूज़ कर सकते हो अगर आपके पास आर्टिस्टिक eraser नहीं है तो। जितने भी एक्स्ट्रा ग्रेफाइट होते हैं ना, ये उनको अब्जॉर्ब कर लेता है और ये काफ़ी अच्छा eraser है जो कि मैं रिकमेंड करता हूँ हमेशा। हमें पूरी तरह से इरेज़ नहीं करना है, बस लाइटली इरेज़ करना है। तो इतना काफ़ी है। पहले हम इसका हेड ड्रॉ करेंगे ज़ोरो का।
सॉरी, ये शेडिंग वगैरह जो है ये मैंने ऑफ कैमरा ही कर दिया था क्योंकि मेरे आंखों में काफ़ी पेन हो रहा था, इसकी वजह से मैंने इसको बेड पे बैठ के कंफर्टेबली ये शेडिंग वगैरह कर दिया था। बाकी ड्राइंग तो कंप्लीट हो चुकी है यहाँ पे। कहीं पे भी किसी भी पार्ट में डाउट हो तो आप उस टाइम को मेंशन करके मेरे से कमेंट में पूछ लेना, मैं आपकी हेल्प कर दूंगा वहाँ पे। तो फिर अगली वीडियो में मिलते हैं, लेकिन आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना ताकि आप नेक्स्ट वीडियो मिस ना करो। ओके।